राज़ादी कॉंगरेस पार्टी एंसिपी ने आज धूले नगर निगम के खिलाफ घोशना देते हुए मोर्चा निकाला और सत्तारूड दल और निगम प्रशासन के खिलाफ पिरोद प्रदर्शन किया दूले नगर निगम में सत्तारूड भाचपा ने पिछले साल से दूले नगर निगम में संपत्तिकर को 5-10 गुना बढ़ाने का फैसला किया है इस फैसले से शहर के लाखो नागरिकों पर आर्थिक बोच पड़ेगा पहले मकान का किराया 300 रुपे, 500 रुपे, 900 रुपे था लेकिन अब यह 10 गुना बढ़ गया है और अब वही मकान किराया 10,000 रुपे तक पौच गया है इसलिए दूले के नागरिकों को इससे बेवज़ा परेशान किया जा रहा है इसलिए आज राष्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी ने धूले मनपा के भाहर धरना दिया धूले नगर निगम का संपत्तिकर और अंगाबाद नासिक नगर निगम से अधिक है संपत्तिकर लगभग 17-22 रुपे प्रतिवर्ग मिटर लगाया जाता है इतना संपत्तिकर लगाने के बाद भी धूले कर बुनियादी सुविधाओ से वंचित है पिछले कई सालों से शहर में गड़ो, सड़को, पानी और अन्य सुविधाओ की कमी का सामना करना पड़ रहा है इसलिए राष्टरवादी कॉंग्रेस पार्टी की ओर से धूले करके नागरिकों से अपिल की गई कि कोई भी शोरगुल वाला घर न भरे राकापा के नगर जिलाद्यक्ष रंजीत राजे बोसले ने मांग की कि धूले नगर निगम जल से जल संपत्तिकर कम करे इसलिए इस वक तांदुलन भी किया गया जनाब तकलीफ उठने बैठने की नहीं तकलीफ बवासिर की है बवासिर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आईरुवेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार की अभ्यूदै पाइल्स लेजर हॉस्पिडल लोहार समाज भवन के पीछे महा पुश्प सोसाइटी शताबदी नगर चौक से मनीश नगर रोड नागपूर कॉल और विजिट करें